लोग वेक्टर का वीडियो नंबर फाइप लेक्टे लिए और यह वीडियो है वेक्टर के बारे में पहले पढ़ाए हूँ कि वेक्टर जो ऑग्टो का किसी भी फिजिकल क्वाइंटिटी को हुभा में लिख सकते हैं हमारे पास कोई एक रहाmbं के अग्ठो को इस वेक्टर को ठेंठेस कराके तो में एक्सिस में एक्सिस और यह है इसके साथ में एंगल ठीटा इसको हम लोग तीनों एक्सिस में रिजोल्ड कर सकते हैं इसको तीनों एक्सिस में जो है इसको रिजोल्ड कर सकते हैं रिजोल्ड का मतलब है इसके तीन कंपोनेंट्स बना सकते हैं एकस एकसिस के अलोग जो कमपोनेंट होगा वो कमपोनेंट होगा इसका AX Y-axis के अलोग जो कमपोनेंट होगा वो कमपोनेंट होगा इसका AY और Z-axis के अलोग जो कमपोनेंट होगा वो होगा इसका कमपोनेंट AZ मतलब कि यह जो प्रोसेस है किसी भी वेक्स क्वांटिटि को उसके तीनों कंपोनेंट्स में रिजॉल्ट करने का जो प्रोसेस है, X-axis के अलोग AX, Y-axis के अलोग AY और Z-axis के अलोग AZ, थीस को से्ट ऐसे चल्ड़ आ री जो लूशं और वेक्टर है रही करने की आपको को जो रहीचिन और को स की दिफाइज बूचे तो यहई है तो यह थी प्रोसेश ऑक प्ल्दीग कंपोनेंस प्लऻों मेन थे दा यह चे सहां No resolution of vector, इसको बोलते, resolution of vector, यहनि हम लोग यह बोल सकते हैं, the process, process, of finding, finding, the components, along the x-axis, x, y and z-axis, z-axis, is called, resolution, resolution of vector, इसको बोलते हैं, आमनों, resolution of vector, इस्टुएंट जो 10th से बोह यह 11th में, वो लोग अच्छी सी धान दो, the process, of finding, the components, along x-axis, y-axis and z-axis, this is called, resolution of vector, मतलब एक वेक्टर को, तीनों, axis माने लिखना है, x-axis के लोग, ax, y-axis के लोग, ay, z-axis, this is called, resolution of vector, resolution of vector जो होता है, उसको हम लोग इस टाइप से लिख सकते हैं, पहले हम लोग आपको, इसमें, दो, axis के लोग फंगाउट करना सिखा रहे है, suppose करो, यह हमारे पास में, कोई, a vector है, a vector है, और, इसके, यह x-axis के साथ में, खिटा एंगल है, यह इसकी y-axis हो जाएगे, इसके, दोनों axis के लोग, जो component बना सकते हैं, x-axis के लोग जो होगा, उसको लिक्ए leaders, y-axis के लोग जो component होगा, इसको लिक्रिण आमनों ay, तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, देखो, इसको इस टाइप से बना सकते हैं, अगर यह जो distance ay है तो यह जो length है यह length को भी हम लोग क्या लिख सकते है इसको भी हम लोग लिख सकते ay अगर यह length हमारे पास में ax है तो यह length भी क्या हो जाएगे हमारे पास में ax हो जाएगे यह कोई origin point है यह हम लोग इसको लिखेंगे a और ये point हो जाएगा B देखो बच्चो हम लोग जो है इसके component कैसे find out करते है देखो इन triangle O, A, B इस triangle में दान दो O, A, B एक right triangle triangle है इसमें हम लोग लिख सकते है cos theta equals to cos theta equals to A, X upon A जानी O, B upon O, A cos theta equals to O, B इसको लिखेंगे A, X और O, A जो है इसको लिखेंगे A मतलब A, X की value जो है आपनों इसको इससे multiply कर दीजे और ये लिख पाएंगे A, X equals to लिखेंगे A, cos theta इसको आपनों देदीजे equation 1 आगे जान दो इसी triangle में O, A, B ये triangle में क्या हम इसमें sin theta अगर लिखना चाहें तो sin theta equals to लिखेंगे sin theta equals to ये हो जाएगा A, B A, B upon O, A O, A A, B जो है ये हमारे पास में given है A, B इसको लिखेंगे A, Y O, A ये given हमारे पास में A मतलब A, sign theta की value जो है वो हो जाएगी A, Y upon A और A, Y equals to लिख पाओगे आप लोग A, Y equals to जानदों इदर कच्चे से A, Y upon A लिखाओ A, Y equals to लिख पाओगे A, sign theta तो ये हो जाएगा इसका equation 2 तो आप लोग जो है equation 1 और 2 पे ढानदों जाएगे कि इसमें जो है दो component find out कि कि X axis के अलोग जो component है vector का उसको लिखे हम लोग A, cos theta और Y axis के अलोग जो component है vector का A, Y equals to इसको लिखे हम लोग A, sign theta बतलब हम लोग किसी भी vector के जो है component बना सकते हैं along the X axis, along the Y axis अगर मुझे X axis के अलोग बनाना है तो A, X equals to A, cos theta और Y axis के अलोग जाए A, Y equals to A, sign theta इसको आगे देखो आप लोग जो है इसको note कर लिजे और इसको आप लोग जो है पोज कर के भी जो है आप लोग note कर लिजे मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ देखो मतलब हमारे पास में X axis के अलोग जो वेक्टर जो आया है जो कंपोनेंट आया है वो आया मारे पास A, X equals to A, cos theta तो इसको अगर हमने लिखना चाहे तो ऐसे लिख सकते है by equation 1 and 2 इससे देखे A, X square plus A, Y square A, X square plus A, Y square आनि दोनों equation जो है उनको square करके add कर रहा हूँ तो A, X square plus A, Y square तो यह हो जाएगा A, cos theta A, cos theta square plus A, sin theta A, sin theta इसका होल स्क्वार और यह जाएगा A, X square plus A, Y square equals to A square cos square theta plus A square sin square theta और यहाँ से आप लोग जोए A square common ले सकते हो A, X square plus A, Y square equals to A square common ले ले जे क्या रहेगा इसे में cos square theta plus sin square theta देखो बच्चों आप लोग जोग जोगा 10th में यह परूमला को पढ़ेँगे sin square theta plus cos square theta sin square theta plus cos square theta इसकी value कितनी होती है 1 तो हम लोग यह लिख सकते हैं कि A, X square plus A, Y square equals to जाएगा A square और A की value जो है A तो square है इसको इदर shift कर देंगे और यह जाएगा under root A, X square plus A, Y square और यह जो है this is the magnitude of the vector इसको बोलते है magnitude of the this is the this is the resultant resultant magnitude magnitude of vector इसको बोलते है resultant magnitude of vector मतलब A जो vector जाएगा है A vector इसको हम लोग लिख सकते हैं दो X's के अलोग लिखना चाहें एकस इसके अलोग लिखना चाहें तो A, X और Y, X इसके अलोग लिखना चाहें तो यह हो जाएगा हमारे पास में A, Y हो जाएगा यह vector फॉम है और इसका यह क्या इसका magnitude दिया हुआ है तो यह जो है आपको कोई बोले कि सर, A जो है तो अभी हम लोग पढ़ रहे थे वो यह था कि सर, A हमारे पास में एक vector था यह vector था इस vector का यह साथ में एंगल ठिटा था यह X axis थी यह Y axis थी इसका यह component दिया हमारे पास में A, X यह जो component था यह था हमारे पास में A, Y और इसको हम लोग लिख सकते थे A vector जो है यह हो जाएगा A, X vector plus A, Y vector मतलब दो component में हम लोग इसको result कर सकते हैं इसका magnitude मैंने अभी आपको बताया था magnitude of resultant vector resultant vector इसका जो magnitude था वो मैंने बताया आपको एक वस्टू लिख सकते है अंडा रूट यह हो जाएगा A, X square plus A, Y square तो यहां तक हम लोग अभी तक बढ़ें किसाथ magnitude जो है वो इस टैप्स हो जाएगा अगर इसको तीनो component में result करें तो तीनो component में ऐसे result कर सकते हैं यह हमारे पास में यह कोई vector है A vector और उसका लिए यह हो जाएगा A, X जो X axis के अलोग है और यह component हो जाएगा A, Y जो Y axis के अलोग है और यह component हो जाएगा A, Z जो Z axis के अलोग है देखो यह origin point है तो हम लोग लिख सकते हैं यह जो vector दिखा है हम लोग A vector जो दिखा है इस vector का इसके साथ में यह angle जो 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 ज़िटा है तो हम लोग इसको लिख सकते हैं सरी यह A vector जो है A vector request लिखेंगे A, X vector प्लस A, Y vector प्लस A, Z vector मतलब तीनों एक्सिस में हम लोग इसको क्या किये result का दिए A, X vector प्लस A, Y vector प्लस A, Z vector या फिर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते है A vector equals to A, X X axis के अलोग अगर डाइरेक्स से लिखना है तो हम लोग किस से लिखेंगे I unit vectors है जो हमारा वीडियो लेक्सिस तमबर थ्री में मैं explain किया हूँ तो A, X, I लिख सकते है प्लस A, Y J प्लस इसको लिख सकते है A, Z K इस टाइब से भी हम लोग लिख सकते है इसको I जो X axis के अलोग जो डाइरेक्सन देगा J Y axis के अलोग डाइरेक्सन देगा Z K axis के अलोग डाइरेक्सन देगा Z axis के अलोग डाइरेक्सन देगा magnitude लिखना है magnitude magnitude of resultant vector resultant vector देखो magnitude अगर मुझे लिखना है तो magnitude कैसे लिखेंगे इसका जो magnitude है यह होजाएगा under root x square plus ay square plus az square यह क्या होजाएगा इसका magnitude हो जाएगा हमको direction के बारे में बात कर लेते है direction of the vector यहां हमने लिख देता हूँ direction of the vector देखो direction direction of vector अगर मुझे direction के बारे में कहीं बात कर पूरी physics में आपको direction के बारे में कोई पूचता है तो हमेशे आपको लगाना 10 theta यह समझे लो आप लोग जो 11th class के जो में जो आयो स्टुडेंट जो मौर है वो आपको कोई physics में कोई पुचले direction of the vector तो वहां पर आपको लगाना है 10 theta तो यहां पर देखो बच्चो यहां पर आपनो direction के लिए 10 theta और 10 theta के लिए देखो यह जो है vector यह अगर हमारे पास में देखो बच्चो यह ax है तो यह भी ax हो जाएगा यह ay है तो यह भी value ay हो जाएगी तो हम लोग direction लिखेंगे 10 theta से और 10 theta equals to लिख सकते हैं 10 theta equals to ay upon ax यानि कि theta equals to लिख सकते हैं 10 inverse ay upon ax this is the direction of the vector आपको को direction of the vector कूचे तो वहां आपको लगाना 10 theta 10 theta देखो इस triangle में इसमें लिख सकते 10 theta equals to ay upon ax और theta equals to 10 inverse ay upon ax तो यह था बच्चो अमारा resolution of vector और resolution of vector के बारे में एको पर और में आपको समझाता हूं resolution of vector जो था यह था the process of the finding of the components of the vector along the x-axis y-axis and z-axis this is called resolution of vector और magnitude of vector अगर हमको calculate करना है तो magnitude कैसे calculate करते हैं अगर कोई vector जो होता है दो ही component में result किया है तो उसका resultant magnitude रहेगा अगर कोई vector जो होता है वो तीन component में result किया गया है यह एक्स-axis के लों य-axis के लों और z-axis के लों इस टाइब से अगर रिजोल्ड किया है तो उसका जो है रिजल्टेट मेंगनिटूड हो जाएगा A equals to under root AX square plus AY square plus A Z square हम लोग एक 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 जामपल लेते हैं एक एक जामपल से इसको अच्छे से किलियर करते हैं देखो इसका एक एक जामपल से हम लोग अच्छे से किलियर करते हैं कोई आपके पास में दिया है वीटा एक ट्रिक वेक्टर रिक्वस्टू 3i प्लस फोर जएं इस टाइप से दिया है है और आपको पूछदा कि उसन में find the कि फाइंड दी मैंतिव और कि मैंने टूड एंड डाइरेक्शन कि डाइरेक्शन अभग्दी रिजल्टेंट वेक्टर वेक्टर कोई आपको ऐसे दें कैसे करेंगे देखो इसको हम ऐसे सोल करेंगे एक वेक्टर है 3i plus 4j मतलब एक वेक्टर वो कितने कंपोनेंट में रिजॉल्ट किया है अप लोग देखें एक एक से इसको लोग किया तो इसके सिमिलर अब लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं यह जाएगा axi plus ayj इस टाइप से इसको लिख सकता है अब देखो वेटा इसको हम लोग मैगनिटूड लिखना चाहे मैगनिटूड मैगनिटूड का हम लोग रिजल्टेंट मैगनिटूड रिजल्टेंट रिजल्टेंट मैगनिटूड यह जाएगा अंडर रूट ax square प्लस ay square और यह जाएगा अंडर रूट ax की value कितनी लिखी हुए यहाँ पर जान दो कितनी लिखी हुए 3 तो हम लोग लिखेंगे 3 square ay की लिखेंगे हमारे पास में 4 और रिजल्टेंट मैगनिटूड जो है इसका यह हो जाएगा 33 और लिखेंगे 9 प्लस 44 लिखेंगे 16 और इसको लिख सकते यह हो जाएगा हमारे प हो जाएगा 5 तो आपको पूलता है पहला हमारा आंसर है कि रिजल्टेंट मैगनिटूड तो रिजल्टेंट मैगनिटूड हो जाएगा हमारे पास में 5 दूसरा एक और पूचरे इसमें direction देखें बच्चों अगर हमको direction calculate करना है तो मैंने आपको बताया कि direction के लिए हमेशा लगाते हैं हमनों 10 थीटा और 10 थीटा जो है इक्वस्ट लिखते हैं direction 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 के लिए मेटा हमनों लगा दे 10 थीटा 10 थीटा एक्वस्ट लिखते हैं ay अपॉन x और थीटा एक्वस्ट लिखते हैं theta equals to 10 inverse और ये लिकीदी ay uponax और theta equals to 10 inverse ay ay की value क्या हो जाएगी 4 तो ये लिकीदे 4 upon x की value जो है x की value कितनी हो जाएगी 3 तो अंबेलों लिकीद страх equals to 10 inverse 4 upon 3 तो ये हमारा answer हो जाएगा कि यह हमारे पास एक एक जांपल था उसके में पूचा था हमारे पास magnitude और डायरेक्शन तो हम लोग इस टाइप से magnitude और डायरेक्शन पाइंड आउट कर सकते हैं तो अगला क्यूसर लेते हैं हम लोग इसके बाद में उनके लिए मैं एक बूक जो है फिजीश की सजेस्ट करता हूँ एक बूक है सबसे अच्छी बूक है आप लोग जो है ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो यह आप लोग फिजीश के पूरे concept एक दम के लिए रहे बस इस book की खास बात है कि इसके solution नहीं दिया है solution जो है वो आपको teacher से या फिर आप लोगों खुद से बनाने पोगे हम लोग जो हमारी coaching में जो है कि एक क्यूशन है एसी वर्मा का कि एसी वर्मा यह राइटर का नाम है एसी वर्मा इसलिए बहुत फैमेस बूक है इसका problem नंबर एट दिया है फोर दिया है और आप एवेक्टरी क्वश्टू इस एवेक्टरी क्वश्टू 4i प्लस 3J एंड बी वेक्टर इक्वश्टू 3i प्लस 4J फाइंड दे मैग्निटूड मैग्निटूड ओप इसमें देखा ऐसे लिखा हुआ फाइंड दे मैग्निटूड ओप फर्स्ट लिखा हुआ है एवेक्टर सेक्ड लिखा हुआ है बी वेक्टर थार्ड लिखा हुआ है एवेक्टर प्लस बी वेक्टर और फॉर्थ इसमें पूचा गया है एवेक्टर माइनस बी वेक्टर चलो बच्चों हम लोग इसका क्यूशन करते हैं ऐसी वार मागा है क्यूशन है Let A vector equals to 4I plus 3J and B vector equals to 3I plus 4J Find the magnitude, magnitude, numerical score से पढ़ना पढ़ता magnitude आँपे A vector, B vector, A plus B vector and A vector minus B vector देखो इसका solution, देखो First calculate करना हमको A vector, magnitude, magnitude के लिए क्या करते हैं इस type sum दो बना देती इसको A जो है, इसका value दीवी अमारे पास में A vector A जो vector है, ये given अमारे पास में 4I plus 3J इसका magnitude, आप लोग इसको कीजे compare A X I plus A Y J ऐसे हो जाए गई, और magnitude के लिए मैंने आपको बता है magnitude के लिए एक vector को इस type से mode की फोम में बदल देते हैं, तो ये हो जाता magnitude, under root A X square plus A Y square, तो magnitude of A vector request हो जाएगा A X 4 square plus 3 square, और magnitude of A vector जो under root 16 plus 9, under root 25, और mode of A vector request हो जाएगा मारे पास में 5 unit, इस type से हम लोग जो है, इसका A vector B mode of magnitude of B vector, आपको calculate करना है second, ये जो है, आपको calculate करना है, magnitude of B vector मैं आपको बताऊँगा, A vector plus B vector इसको note कर लिजे, अभी मुझे solve करना, third थाड़ हमारा है, A vector की value given है, अमारे पास 4i plus 3j, B vector की value given है, 3i plus 4j, हमको लिखना है A vector plus B vector, पहले vector की फोंग में, तो ये लिखे करना है, 4i plus 3j, A vector, B vector को लिख प्लस कर दीजे, 3i plus 4j, और A vector plus B vector की value हो जाएगे, 4 और 3, कितना होटा है, 7i plus 3, और 4, क्या लिखू 7j, और हमको find out करना, mode of A vector plus B vector, तो इसके लिए क्या करेंगे, अम लोग बच्चों, इसको लिखेंगे, under root, AX square plus AY square, ये होजाएग, AX की value कितना लिखू मैं, 7, तो ये होजाएगा, 7 square plus 7 square, तो 7, 7 होता है, 49 plus 49, और इसका अगर मैं under root, अगर सोल करो, तो ये होजाएगा, under root, 7, root 2 unit होजाएगा, इसका, इस टाइप सम्नों लिख सकते हैं, तो ये था, A vector plus B vector, आपको जो इस वीडियो का होमवर्ग में जो है, वो आपको करना फॉर्थ, आपको A vector minus B vector का find out करना है, magnitude, मतलब आपको find out करना, A vector minus B vector, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिसे आपको जल्दी हमारे कोई भी वीडियो बने तो उसका आपको तुरंट मैसेज मिल सके, और कुछ डाउट्स रहे, तो आप लोग हमारे आपको कॉंटेट कीजिए, झाउट्स